सभी साथियों को मेरा नमस्कार साथियों यूडाइस प्लस पर प्रोफाइल एंड वैसलेटी टीचर मॉडिल और स्टूडेंट मॉडिल यह भर चुके हैं लेकिन यहाँ पर देखें पीजी इंडिकेटर में कुछ चीजें गलत भर दी गई हैं उनको हमें सही करना है तो यहा पर सभी मॉडिल आपको देख जाएंगे सबसे पहले हम प्रोफाइल एंड फैसलेटी मॉडिल को देखते हैं यहाँ पर विद्ध्यालय का यूडाइस कोड़ टाइप करेंगे कैप्टर टाइप करेंगे लोग इन कर लेंगे यहाँ पर देखिए आपको प्रोफाइल DCF आपको दिखेंगे डाटा एंट्री करेंटली एक्टिव तो यह जो फैसलेटी वाला DCF इसको ओपन कर दिया गया है यहां से आप लेंग्विज चेंज कर सकते हैं और सबसे पहले हमें DCF 1.39 से 1.51 में जाना है यहां आपको आंगनवाडी और वालवाटिका की सूचना द करते हैं तो उसके बाद आपको आंगनवाडी का कोड और कितने चात्र चात्रा हैं वो संख्या आपको यहां पर देनी है उसके बाद देखें आपको क्या बालवाटिका सह इस्थित को लोकेटेड आंगनवाडी है तो अगर है तो आप हां कर देंगे नहीं है तो आप नही तो यह डिटेल आपको जब भरनी है जब आप आउट आप स्कूल बच्चों के लिए हां कर रहे हैं अगर नहीं है बच्चे आउट आप स्कूल तो आपको इसको नहीं वरना है अब 1.54 से 1.57 हम देखेंगे यहां पर देखिए क्या स्कूल आपदा प्रबंदन योजना विक् आप नहीं कर दें क्या स्कूल में से सटीटी वी कैमरा उपलब्द हैं यहां पर स्कूल में सूरच्चा है अगर आप इसी सिट्थ नामird करते तो आप यहां पर कर सकते हैं ? अधर्वाईज आप नहीं करें तो जो चीजिए आपके विद्यालव में उपलब्द दें उसीं के अनुसार आप इनको भरें ॉर अगर नहीं है तो आप नहीं करेैं कोई दिक्कत नहीं है इस तरीके से आप इनको भरFr quests तो देखिए यही PGI इंडिकेटर्स हैं जिनकी वजए से स्टेट की रेंग प्रवावित हो रही है क्या इस्कूल की लड़कियों के लिए आत्मरच्छा प्रसिच्चड के लिए अनुदान मिला है तो देखिए रानी लच्वीवाई अनुदान मिला है तो जिन विद्यालेव अगर आप यहां पर नहीं कर देंगे तो नीचे आपको 1.54.11 में यह डिटेल्स आपको नहीं परनी पड़ेंगे मार्क दर्शन और प्रामर्जदाता माता पिता का संबेदी करण चात्रों और समधाय के लिए जागरुकता पैदा करना विद्ध्यार्थियों का प्रतिकरि करते हैं पर अभिम यहां पर तेंगे अम डियaiं में कितने दिन बच्चों कको खाना के लाए घया घया वह संध वह अप पर देखिये यहां पर सभी शिचकों के पास आधर यढिश को harster है तो आप को ईडिया बटनी है और आपको यहाँ पर सिंचकों की शो इस तो यहां पर दें तो यहां पर देखिए सही कोई भेस्ता नहीं है तो आप वहां पर नहीं कर दें चाथरों की उपस्तिति के लिए ईसी बénergieना अब यहां पर देखिए सहयुहक्ते स्कूल जो पॉजिट ग्रांट है उसका डाटा देना है पुस्तकाल अनुदान बड़े मरम्मत कार एतु अगर कोई अनुदान प्राप्त हुआ है तो वो देना है खेल और सारी रिक्स अच्छा के लिए अनुदान मीडिया और सामदाइक जुटा वेतु अनुदान तो देखे 2022-23 में य पैसा आया है वो इसी मद में आया है SMC और SMD के लिए अनुदान तो यह आप यहां पर सही सही डिटेल भरेंगे जो आपको प्राप्त हुआ है वही डिटेल आप बरें अदर्वाइस आप ब्लैंक चोड़ दें उसमें कोई दिक्कत नहीं है अब देखे बहुत एक सुबद अपको सही सही डिटेल आया है यहां पर आपको गलत डाटा देने की कोई ज़रूँत नहीं है चार दीवारी का प्रकार अब यहां पर आपको इंफ्बर मेन सब्रकन मैं और नहीं आपको है इससे आपके विद्ध्याले को नुकसान होगा और स्टेट को भी नुकसान होगा अब देखें सोचाले की जानकारिया आपको देख लेनी है अगर सोचाले है तो आप हां करें कितने क्रिया सील हैं वो संख्या आपको दे रही है। यहां पर देखें आपको सारे डीसीएफ पर जाने के जरूथ नहीं हैं सबत् communities अब अपको बता जा रहा है या बीरती दार्लिक लिस्ट जांवी की गई है वहां पर आपको पीज इलिखे दे रखें जिनमें आपने त्षल गलत वरी है उन इंडिकेटरों को आपको आपको देख कर वही इंडिकेटर आपको सही करने है देखे क्या स्कूल में बर्सा जल संचेन रेंड वाटर रही की बिवस्ता है अगर है तो आप हां करें otherwise आप यहां पर नहीं कर दें अब देखिए computer और digital पहल्प में यहां पर सूजना देनी है आपको यह चीजें भी आपको बहुत अच्छे से देखनी है desktop PC है laptop है, tablet है अगर है आप यूज कर रहे हैं तो आप वहाँ पर संख्यात दें otherwise आप यहां पर blank चोड़ दें क्योंकि यह data आपको actual इस्तिती पर ही देना है आपको गलत information यहां पर आपको नहीं देनी है देखे एक option अगला है 2.23 क्या स्कूल में internet की सुविदा है तो यहां पर आपको देखिए हां करना है अगर देखे स्कूल में उपलब्द internet की सुविदा के प्रकार पर आप देखेंगे तो यहां पर देखिए broadband internet नहीं है लेकिन यहां पर mobile phone internet तो सभी लोग mobile में internet यूज़ कर रहे है तो आपको यहां पर हां करके option number 4 select कर लेना है तो यह option आपको जरूर देख लेना है अब देखे छात्रों के लिए computer lab अगर है तो आप हां करें दर्वाज नहीं कर दे स्कूल में यह सामगरी के लिए आपको यहां पर हां करना है क्योंकि हम दीच्छा एप के माध्यम से बच्चों को पढ़ा रहे हैं डिजिटल सामगरी बच्चों के लिए उपलब्द करवा रहे हैं CWSN के लिए सायक तकनीकी आदारित समाधान है तो आप इन चीज़ों को देख लें DTS TV चैनलों के साथ यह देख लें तो आपको यहां पर सही इनफोर्मेशन भरनी है सात्यों आपको अमारा प्रयास पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करें वीडियो को लाइक करें और अन्य सात्यों की मत के लिए से सेयर करना न भूलें इसके बाद आपको टीचर मॉडियूल देखना है टीचर मॉडियूल में भी आपको सारी चीज़ें देख लेनी है teacher module का वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा link description box में मिल जाएगा आई बटन में मिल जाएगा वहाँ से आप इसको देख लेंगे teacher module में आपको कौन-कौन सी चीजें किस तरीके से भरनी है सभी सिच्छकों के आधार validate कर लेने है professional qualification teacher module में जो सबसे ज्यादा गलत डाटा आया है वो इस प्रकार का आया है प्रसिच्छड को लेकर तो सभी सिच्छकों को कोई न कोई प्रसिच्छड समय समय पर दिया जाता है चाहे वो online हो offline हो अगर आपका प्रसिच्छड उस लिष्ट में है तो आप वहां से select कर लें और जो प्रसिच्छड आपको मिला है वह उस लिष्ट में नहीं है तो आप वहां से other select कर लें तो यह सारी चीजा आपको जरूर देख लेनी है टीचर मॉडिल का लिंक का आपको description box में मिल जाएगा वहां से आप